यूर एक्सरेंसी प्रधान मंत्री शेख हसिना जी असम के मुख्य मंत्री हिमंत विश्टव शर्मा जी केंद्रिय मंत्री मंडल में मेरे सहयोगी स्री हरदीप पूरी जी और हमारे असाम के ही और भारत सरकार के मंत्री स्री रामेश्वर तेली जी बंगलादेश सरकार के मंत्री गण और हमारे साथ जुड़े अन्य सभी साथियों नमस्कार भारत बंगलादेश समंदों में आज एक नए अध्याय की शुरुआत हुई है इंडिया बांगलादेश friendship pipeline इसकी नीव हमने सितंबर 2018 में रखी थी और मुझे खुशी है कि आज प्रधान मंत्री शेख हसिना जी के साथ इसका उद्धारण करने का भी अवसर आ गया यह भी संतोस का विशय है कि कोवीड महमारी के बावजुद भी इस प्रोजेक्ट का काम जारी रहा इस pipeline से उत्तरी बंगलादेश के विभिन्द जीलों को एक मिलियन मेट्रिक टन हाइश्पीड डीजल की आपूर्ति की जा सकेगी pipeline के द्वारा सप्लाई से खर्च तो घटेगा ही इस सप्लाई का कार्बन फुट्प्रिंट भी कम होगा भरोसे मन और किफायती डीजल सप्लाई क्रिसिक छेत्र के लिए विशेस रुप से लाबदायक होगी स्थानिय उद्योगों को भी इसका लाब मिलेगा आज की बैश्विक स्थिती में कई विकास्चिल अर्थववस्ताएं अपने खाद और उर्जा सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए जूज रही है इस संदर्ब में आज के आयोजन का महत्व और भी अधिक है साथियों पिछले कुछ सालों में प्रधानमंत्री सेख हसिनाजी के कुशल नेत्रुत में बांगला देश्व ने उल्लेक नियव प्रगति की है इस पर हर भारतिय को घर्व है और हमें खुशी भी है कि हम बांगला देश की इस विकास यात्रा में योगदान दे पाए है मुझे विश्वास है कि हम पाइप लाइंग बांगला देश के विकास को और गती देगी और दोनों देशों के बीश बढ़तिक कनेक्टिविटी का भी उत्कुश उधारन रहेगी यह आवशक है कि हम अपनी कनेक्टिविटी के हर स्तंब को स्द्द्ट करते जाएं चाहे वे परिवान के एक्षेत्र में हो उर्जा के एक्षेत्र में हो बिजली की गिरीड की बात हो या डिजिटल क्षेत्र में जितनी हमारी कनेक्टिविटी बढ़ेगी उतना ही हमारे पीपल टू पीपल समंदों को बल मिलेगा मुझे आध है कि कई वर्षो पूर्व प्रदान मंत्री सेख हसिना जी ने 1965 से पहले की रेल कनेक्टिविटी बहाल करने के अपने वीजन के बारे में चर्चा की थी और उसी समय से दोनों देशों ने मिलकर इस पर बहुत प्रगति की है इसी का परणाम है कि कोवीड महमारी के दोरान हमें रेल नेटवर्क के द्वारा बंगला देश को आक्सीजन आदी भेजने में सुविदा रही उनके इस दुर द्रश्टी भरे वीजन के लिए मैं प्रधान मंत्री सेख हसिना जी का रदय से अभिनन्दन करता हूं साथियों बिजली के ख्षेत्र में हमारा आपसी सहयोग बहुत सफल रहा है आज भारत बंगला देश को ग्यारा सो मेगा वोर्ट से अधीक बिजली सप्लाई कर रहा है मैत्री सूपर थर्मल पावर प्लांट की पहली उनिट भी चालू हो गई है इसका उधारन हमने पिछले साल प्रधान मंत्री सेख हसेनाजी की भारत यात्रा के समय किया था और अब हम दूसरी उनिट को भी जल्दी चालू करने की दिशा में काम कर रहे हैं जहां तक उर्जा सहयोग की बात है हमारा पेट्रोलियम ट्रेड एक बिलियन डॉलर पार कर चुका है यह खुशी की बात है कि हमारा सहयोग हाइड्रो कार्बन की संपूर्ण वेल्यू चेन में है चाहे वो अप्स्ट्रीम हो या मिड्स्ट्रीम या डाउन्स्रीम इस पाइप्लाइन से यह सहयोग और व्यापक होगा मैं इस प्रोजेक्ट से जुड़े सभी अधिकारियों विशेश रुप से नुमालीगट रिफाइन्री और बांगलादेश पेट्रोलियम कॉर्परेशन को बधाई देता हूँ एक्सलेंसी कितना सूप सहयोग है कि आज कहिया उद्घाटन बंग बंदु शेक मुझबूर रह्मान की जन्म जैन्ती के एक दिन बाद हो रहा है बंग बंदु के सोनार बांगला विजन में पूरे एक शेत्र का मैत्रिपुन विकात तता समरुद्धी सामिल था यह सहयोग्त प्रोजेक्ट उनके इस विजन का उत्तम उदाहरन है एक्सलेंसी भारत बंगला देश सहयोग के हर पहलू को आपके मारदर्शन का लाप मिलता रहा है इसमें यह प्रोजेक्ट भी शामिल है मेरे साथ इस आयोजन में साविल होने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ और इस प्रोजेक्ट से लाभानवित होने वाले सभी लोगों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ धन्यवाद